नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां दोस्तों, आज का हमारा ये टॉपिक जो है आपके लिए बहुत ही खास है। इन चार औषधियों के मिश्रण से यूरिक एसिड हो जाएगा छूमंतर। जी हां, तथ्यों के साथ मान्यता भी मिली। यह आज का हमारा टॉपिक। इंसान के शरीर के खून में अगर यूरिक एसिड की मात्रा ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाती है तो वो जोड़ों में एकत्र हो जाता है, जिसकी वजह से गठिया की बीमारी हो सकती है। अधिक शराब का पीना या फिर ज़रूरत से ज़्यादा वजन का बढ़ जाना शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा को बढ़ा सकता है। यूरिक एसिड का निर्माण उस समय होता है जब शरीर में प्यूरिन न्यूक्लियोटाइड का निर्माण होता है, जो कि गलत रूप से अपचय होती है। शरीर में यूरिक एसिड के अतिरिक्त मात्रा होने से गठिया तथा अन्य उससे संबंधित रोग उत्पन्न हो जाते हैं। यह रोग खास तौर पर पैरों के जोड़ों में उत्पन्न होते हैं। यूरिक एसिड के लक्षण सबसे पहले जानते हैं कि क्या-क्या होता है जब शरीर में यूरिक एसिड बढ़ जाता है। तो जोड़ों में सूजन हो जाना, पैरों के अंगूठों में सूजन होना, जोड़ों में गांठ पड़ जाना, शरीर के ज्वाइंट्स में दर्द होना, चलने एवं उठने बैठने के समय जोड़ों में दर्द होना, किसी एक जगह पर ज़्यादा देर बैठ जाने से जोड़ों में दर्द होना। जी हाँ, यूरिक एसिड का अब इलाज जानते हैं कि कैसे कर सकते हैं। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कैसे आप घर बैठे जोड़ों में यूरिक एसिड का इलाज कर सकते हैं। इसके लिए सामग्री नोट कर लीजिए। आधा कप आपको नींबू चाहिए होगा, यानी कि आधा नींबू ले लीजिए। इसके बाद दो हरे अजमोद की डंडियाँ चाहिए होंगी, एक इंच अदरक चाहिए होगा और एक खीरा चाहिए होगा इस औषधि को तैयार करने के लिए। अब तैयार करने की विधि जानते हैं। नुस्खा तैयार करने से पहले सामग्री को अच्छे से धो करके साफ कर लीजिए। इसके बाद अजमोद, अदरक और खीरे को काट लीजिए और नींबू के रस के साथ ब्लेंडर में डाल करके ब्लेंड कर लीजिए। आपका प्रयोग तैयार हो जाएगा इस प्रकार से। इस नुस्खे को दिन में दो बार आपको सेवन करना है, सुबह खाने से पहले खाली पेट और एक रात को सोने से पहले। बहुत जल्द आपको लाभ होगा अगर आप प्रयोग करेंगे तो। इसके साथ साथ ध्यान रखें कि आप फास्ट फूड का और तैलीय चीज़ों का जब नुस्खा उपयोग कर रहे हो तो बहुत कम सेवन करें, ये आपके लिए अच्छा होगा। जी हाँ दोस्तों, और उचित मात्रा में पानी ज़रूर पिएं। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।